नमस्कार, मैं तरुण प्रताप सिंह और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान की इलेक्शन स्पेशल सीरीज 22 का बाहुबली कौन। डालते हैं एक नज़र आज की चुनावी सुर्खियों पर। सबसे बड़ी खबर आई उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश में आज समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav और भीम आर्मी के मुखिया चंद्रशेखर आजाद के बीच एक मुलाकात हुई। दोनों पार्टियां इस बार विधानसभा चुनाव मिलकर लड़ सकती हैं। हालांकि दोनों की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं जारी किया गया है। दूसरी खबर पंजाब से। पंजाब में इस बात की चर्चा जोरों पर है कि मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी इस बार 2 सीटों से चुनाव लड़ सकते हैं। पार्टी अगले 1-2 दिन में उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर सकती है। आज की कवर स्टोरी में हमें जानने की कोशिश करेंगे कि पंजाब में किसान नेताओं के किस रुख से अब arvind kejriwal परेशान हैं। तीसरी खबर उत्तर प्रदेश से है। पहले मुख्यमंत्री Yogi Adityanath, अब डिप्टी सीएम, दोनों डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya और दिनेश शर्मा के भी चुनाव लड़ने की चर्चा जोरों पर है। पार्टी अगले 1-2 दिन में उम्मीदवारों के नाम का ऐलान करेगी। पहली लिस्ट जारी हो सकती है। चौथी खबर Swami Prasad Maurya को लेकर है। Swami Prasad Maurya आज आधिकारिक रूप से समाजवादी हो गए। उनके साथ कई अन्य विधायक भी साइकिल पर सवार हुए हैं। पांचवी खबर चुनावी नामांकन को लेकर है। पहले चरण का नामांकन आज से शुरू हो गया है। चुनावी जुलूस पर प्रतिबंध बरकरार है। अब चलते हैं आज की कवर स्टोरी की तरफ। कवर स्टोरी में आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर पंजाब में arvind kejriwal किसान नेताओं के किस रुख से अब परेशान हैं। पहले पंजाब को समझते हैं। राजनीतिक तौर पर पंजाब को 3 हिस्सों में बांटकर देखा जाता है, मालवा, माझा और दोआब। मालवा जहां से 69 सीटें यानी 69 विधायक चुनकर आते हैं, यही किसानों का गढ़ माना जाता है। यही kisan aandolan का भी गढ़ माना जाता है। कहा जाता है कि kisan aandolan की शुरुआत जो पंजाब में हुई थी, इसी मालवा क्षेत्र से हुई थी। अब पंजाब विधानसभा को देखते हैं। 177 विधायकों वाली विधानसभा में 70 से 77 विधायक उस सीट से चुनकर आते हैं जहां किसानों का दबदबा है। यानी किसान जिस पार्टी को वोट कर देंगे उस पार्टी की सरकार चंडीगढ़ में बन जाएगी। अब थोड़ा kisan aandolan को याद करते हैं। kisan aandolan के समय aam amadmi party और उनके मुखिया arvind kejriwal खुलकर पूरे आंदोलन का सपोर्ट कर रहे थे। पार्टी को तब उम्मीद थी कि kisan aandolan का सपोर्ट करने का लाभ, उसका समर्थन करने का लाभ पंजाब विधानसभा चुनाव में होगा। पार्टी इस बात को लेकर प्रयासरत थी कि जो किसान गुट का एक जो गुट जो चुनाव लड़ने जा रहा है उनके साथ गठबंधन भी हो जाए, लेकिन वो गठबंधन नहीं हो पाया। अब इसी बात का डर सता रहा है। पार्टी को डर है कहीं उसके वोट बैंक में सेंध ना लग जाए। पिछली बार aam amadmi party विधानसभा चुनाव में, punjab की विधानसभा चुनाव में 20 सीटें जीतने में कामयाब हुई थी और उनमें से अधिकतर विधायक ग्रामीण क्षेत्र से चुनकर आए थे, यानी किसानों के दबदबे वाले क्षेत्र से चुनकर आए थे। ऐसे में अब पार्टी को ये डर सता रहा है कि जब किसानों का एक गुट चुनाव लड़ रहा है तो कहीं उनके वोट बैंक में सेंध लग गई तो फिर उनका सरकार बनाने का मंसूबा एक बार फिर फेल हो जाएगा, यानी एक उनका जो सपना है सरकार बनाने का punjab में, फिर कहीं ना कहीं फेल हो सकता है। यही वजह है कि पार्टी इस बार सीएम कैंडिडेट का नाम का भी ऐलान करने जा रही है। 17 तारीख के बाद पार्टी कभी भी किसी भी दिन सीएम कैंडिडेट के नाम का ऐलान कर सकती है और arvind kejriwal खुद इस बात को बता चुके हैं कि वो इस बार रेस में नहीं हैं, यानी कहीं ना कहीं इसकी काट खोजने की कोशिश की जा रही है और किसानों को अपने साथ लाने का भी प्रयास कर रही है पार्टी। वहीं भारतीय जनता पार्टी बहुत खुश नजर आ रही है, खासकर किसान नेताओं के इस रुख से। पार्टी को लग रहा है कि अब वो किसानों को यह समझाने में कामयाब होगी कि ये पूरा आंदोलन जो पार्टी पहले से कह रही थी कि राजनीति से प्रेरित है, वो ये साबित भी कर पाएगी। हालांकि ये तो 10 मार्च को पता चलेगा कि किसका पलड़ा भारी है और कौन कितना समझा पाया किसानों को और किसकी सरकार बनी। अब चलते हैं कल के सवाल की तरफ। कल हमने आपसे पूछा था कि ओम प्रकाश राजभर की पार्टी का क्या नाम है। जी हाँ, उसका जवाब है सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी। और अब आज का सवाल है कि जयंत चौधरी किस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। मैं सवाल दोहराता हूं कि जयंत चौधरी किस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। अगर ये वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। इसके अलावा अगर ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।